हमने तो कोई गलती नहीं की थी और शासन ऐसा है कि इस तरीके का आचरण करता है तो बेतर यह है कि जो मेरी जेब में पूंजी है जाकर मैं इंडोनीसिया थाइलेंड या चाइना में लगा दूँ ये देश किसी वैशाय को करने की उप्युक्त स्थालने की है इंडिया इस नौट बेस्ट प्लेस तो बहार के लोग आना बंद हो गए अपने देशवाले भी छोड़के वहां जाने लग पड़े तो जो आपको खर्चे के लिए विदेशी मुद्रक कमानी थी वो आप कमा नहीं पाए खर्चा उतना ही बरकरार था तो स्वावी कहें कि करन्ट अकाउंट डेफिसित होता और कोई कहता कि 65 डॉलर रुकेगा कोई कहता 70 तक जाएगा और इसके परिनाम देखिए क्या होंग कि अब जो खाने का तेल और गाड़ी का तेल और केरोसीन और कोईला और बिजली की कीमत सब बढ़ेगी यूल बी इंपोर्टिंग इंफलेशन इंटू इंडिया आपकी टैक्सेशन पॉलिसी ऐसी थी कि ऐसे उसमें भी कदम उठाए जिससे की कोई आकर्शन नहीं रहा और फिछले दिनों में तो जो हो रहा है कि हम वापिस 1991 वाली हाई टैक्सेशन दीती पे जा रहा है जिससे हमारे देश के अंदर बनने वाला समान फिर महंगा हो सकता है तो महंगा हो गया तो जो एक्सपोर्ट अर्निंग्स है उनका क्या होगा और मैं मानता हूँ कि देश के हित में कई विशे ऐसे हैं राष्ट्रिय सुरक्षा का विशे है अर्थ विशे अगर डॉलर गिर रहा है तो देश का गिर रहा है कई विश्यों पे लेकर सरकार और विपक्ष के बीच में आमिराय बन सकती है कि इन संकटों में देश को कैसे बचाना है आतनकवाद के खिलाव बन सकती है सरकार और विपक्ष के बीच में जो संबंध है उसको तोड़ने का पूरा योगदान सरकार का था और दो कारणों से था ब्रेकडाउन ऑफ रिलेशन्शिप बिट्वीन दी गर्वर्मन्ट और अपोड़ शल्मौ अहंकार इतना कि जैसे शासन कभी जाएगा ही नहीं अपने हाथ से और सरकारी तंत्र में जाच इजन्सी द्वारा दो उपयोग इस परिस्तिती में मेंसे हम आज गुजर रहे हैं और अगले छे महिने में की बहुत स्थिती सुदरने वाली है इसकी संभावना मत समझें अब इस देश का एकनॉमिक मॉडल क्या होगा उसको लेकर बढ़ी वैचारिक बहस होती है अब पिछले कुछ दिनों में मैंने सुना की विश्व प्रसिद्ध दो अर्थ शास्त्री यह अलग-अलग विचार देते हैं आज इस देश का हम ढांचा देखें तो आपको कई वर गैसे लग जाएंगा जो इस प्रगति जो हुई पिछले दो दश्कों में उसके लावों से बाहर है और इसलिए स्वभाविक है कि इस देश की एकनॉमिक एक्टिविटी बढ़े सरकार की जेब में राजस्व बढ़े देश में एकनॉमिक एफिशन्सी हो और सरकार के पास इतने सादन हो कि उस आर्थिक प्रगती का विकास का भी लाव गरीब आदमी को मिले लेकिन वो अपने आप में प्रयाप्त नहीं है इसलिए सरकार जितनी भी समाजी क्षित्र की योजनाएं बनाती है उन योजनाओं को चलाने के लिए उनके पास सरकार के पास भी सादन होने चाहिए तो आपको आवशकता है एक अच्छे ग्रोथ रेट की अच्छी एक्टिविटी और ग्रोथ की और उसका जो एक लाब होगा वो किवल एक वर्ग मिशेश तक ना रह जाए नीचे तक भी पहुंचे और सरकारी सादनों के माद्यम से आप योजनाओं के माद्यम से नीचे त है कि जब हम 2020 की तरफ देख रहे हैं कि मैं दो शेत्र ऐसे मानता हूं कि जिनको इस विकास का लाब कम मिल रहा है कि कई ऐसे वर्ग है आरक्षन का लाब मिला कि उससे एक पीडी को नौकरी मिली अगरी पीडी आगे बढ़ी कुछ लाब मिला अभी भी लाब मिलना है कुछ अन्यवर्ग कमजोर हैं लेकिन हमारे देश के जो वनवासी शेत्र है विशेश रूप से देश के मद्ध में जो वनवासी शेत्र है ट्राइबल एरियाज हैं उन तक अभी ये लाब नहीं पहुच पाए अगर समाज का सबसे उपेक्षित निगलेक्टिट सेक्षन हम लोग देखें कि ये जो सादन शक्ति है समाज की उसका पहला अधिकार है तो उस शेत्र का है और भोगोलिक द्रिष्टी से अगर इसको देखना है तो मुझे लगता है कि पूर्वुत्तर देश का बहुत महत्वपूर्ण एरिया है नौर्थीस्ट हमने देश में नैशनल हाइवेज बनाए अटल जी ने जो इस्ट वेस्ट कॉरिडर था उसको कहा कि नौर्थीस तक एक्स्टेंड होगा कलकते से आगे गोल्डन कॉर्डर एंगुलर्स कम्प्लीट पूरा हो गया नौर्थ साउथ इस्ट वेस्ट पूरा हो गया लेकिन नौर्थ इस्ट पहुचना था वो आज भी महासलक के नाम से अधूरा है आप जाकर देखिए छोटे राज्यों तो छोड़िये रेल नहीं है जहां है वहां जो मां 1950 और 60 के दशक में होती थी कि इसको ब्रॉडड गेज कर दी है बाराक वैली में चली जाईए सबसे बड़ा विशे यही है बंगलादेश से जो इंटर्फेरेंज यह जो इमिगल इमिगरिशन आरा इसको रोकी है कभी हमने कल्पना की है कि देश के बठवारे का सबसे अधिक प्रभाव हमें नदर आता है तो पंजाब पे पड़ा इंसा भी हुई लोगों की जान भी गई लेकिन यह उत्तर भारत के दो शेक्र थे कुछ समय बाद अपने पाउं पे खड़े हो गए लेकिन पूर्व उत्तर बंगलादेश के बनने से पहले पूर पाकिस्तार और बंगलादेश के बनने से 1000 किलो मिटर से जादा बाकी देश से दूर हो गया कोई समान वहाँ जाता है किसी बच्चे को पढ़ने के लिए आना है किसी वेरसाइक को समान लेना है आगे बेचने के लिए कोई उद्योग नहीं लगाता क्योंकि 1000 किलो मिटर जादा चलना पड़ेगा और उसकी वज़े स के ट्राइबल शेत्र यह आज भी बहुत बड़े लाबों से वंचित हैं कि कम लाब से भी वंचित हैं और इसलिए आगे हम देखते हैं तो इसकी चिंता निश्चित रूप से करनी पड़ेगी कि डॉक्टर मुकर जी के संबंध में मैंने एक विशे कहा था कि वो अल्रेड़ी अचीवर थे बड़ा नाम था बड़ा परिवार था संपन भी थे विद्वान भी थे इस विशे के साथ इस चिंता को हम लोग जोड़ लें कि राजनीती में जिस प्रकार के लोग हैं क्या उस तरकों भी हमें सुधारना है 2020 तक या 2030 तक राजनीती की ताकत बहुत है जो लोग मानते हैं कि राजनीती की ताकत नहीं है वो गलत मानते हैं The power of politics is immense. और किसी भी parliamentary democracy में नीती बनाने का काम सरकार या संसद करती है। कानून बनाने का काम वो करते हैं। और देश के जन जीवन के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव होता है, तो संसद का होता है, राजनितिक दलों का होता है, संसदों का होता है, बागी लोग जो सिवल सोसाइटी में हैं अन्य शेत्रों में हैं फिंग टैंक्स हैं वो प्रभाव डाल सकते हैं प्रेशर गुरूप्स बन सकते हैं सुझाव दे सकते हैं विद्वान लोग लेकिन नीती महाँ बनती है पॉलिटिक्स इंपक्स पॉलिशी इंपक्स दे लाइप अगड़ी और इसलिए राजनीती में आने वाले लोगों का कद्र जितनी ताकत और अधिकार है राजनीती का उसके अनुकूल होना चाहिए इंपस मेजर अप तुद पावर अपॉलिटिक्स और इसलिए डॉक्टर पूमी हम देखें और आज के विशे देखें कैमा समाज में जिन विश्यों को लेकर चिंता है और गुसा उस राजनीती के खिलाफ है इसको हमें पहचानना पड़ेगा और विशेश रूप से हम राजनीतिक दलों को पहचानना पड़ेगा कि यह जो हाल में निरने आये हैं कानोनी दृष्ट्री से उन पर प्रश्टिचिन लग सकता है एकाज निरने तो बहुत ही लागू किया जाए तो तकलीप भी दे सकता है कठिनाईयां पैदा करेगा उसका दुरूपयोग भी हो सकता है लेकिन आखें बंद करके हर एक को बदल देना देश के राजनितिक वर्ग को इसकी चिंता करनी पड़ेगी केवल कानून की बारीकियों से न देखें तो उसके पीछे पूरे राश्ट्र की राजनिती को इस तरको सुधारने की भी एक बावनाल चुकी है यह जो पूरा ब्रष्टाचार के खिलाफ अंदोलन हुआ और उसके बाद लोगपाल पर बहस हुई आज अगर हम देखें इन सारे ब्रष्टाचारों के मूल शेत्र क्या क्या है पहले हमें लगता था और मुझे भी बहुत मासूमी में लगता था कि सन 1991 में जब लाइसंस राज समाप्त हो गया तो अब लाइसंस की ज़रूरत नहीं है इसके ब्रष्टाचार कम हो जाएगा लाइसंस लेने में ब्रष्टाचार नहीं है लेकिन ब्रष्टाचार के जो शेत्र थे वो अलग-अलग हो गया जमीन, लैंड, लैंड रिलेटेड पर्मिशन, लैंड रिलेटेड एक्स्ट्रोइटेशन, आज पूरे देश के अंदर इसके साथ एक प्रस्टेशन लगा हुगा है, माइनिंग, सरकार जो प्राकृतिक साधनों की मालिक है, चाए गैस हो, चाए मिनरल हो, चाए कोला हो, चाए स्पेक्टरम हो, उसका जो आवंटन करती है, उसके आवंटन में जो प्रस्टाचार है, वो तो कभी भी लाइसेंसिंग में नहीं था, उसकी जितना मैगनिट्यूड बड़ा है, और इसलिए जो मनमानी करना, डिस्क्रीशन करना इसको समाप्त किया जाए, ये एक विशे है, शिक्षा के शेत्र में, ये जो सुप्रीम कोट का जज्ज्मेंट आया है, मेडिकल कॉलिजिस के संबंद में, इसका जो परिनाम होग ग्राजुएशन, पोस्ट ग्राजुएशन और सुपर स्पेशालिटी मेडिकल सीट्स, अब वो लाखों में नहीं होंगी, करोणों में उसका खर्च होगा, और जिसको चाहिए होगा, उसका परिवार बीस साल पहले से उसकी तयारी शुरू करेगा, लोगपाल पे काफी हद तक एक आमराय बन गई, सिलेक्स कमेटी में, लेकिन तीन सत्र निकल गए, आज तक उसको आगे नहीं लाएं, मुझे लगता है, जब दोजार बीस की आत्रव हमें पूरी करनी हैं, तो आर्थिक विश्यों के साथ इन विश्यों के भी चिंता, समाज में हमें करनी पड़ेगी, जम्मू काश्मीर, उसको अलग अस्थित्व देना अपने आप में इतिहासिक गलती थी,